नमस्कार, मैं हूं आपके संग नित्यम मंत्र यंत्र तंत्र वास्तु के विशेष कार्यक्रम के साथ। होली उत्साह और उमंग का एक प्रमुख पर्व माना जाता है। होलिका दहन के शुभ मुहूर्त के दिन अगर आप एक खास उपाय करते हैं तो आपकी ज़िंदगी की सारी परेशानी मिट सकती है। तो हम आपको बताएंगे कि होलिका दहन की क्या है शुभ मुहूर्त और होलिका दहन पर खास उपाय करके कैसे आप अपनी ज़िंदगी को सरल, सुगम और समृद्धशाली बना सकते हैं। तो सबसे पहले हम चलते हैं कि होलिका दहन की क्या है शुभ मुहूर्त और होली कब है। देखिए, होलिका दहन जिसे हम लोग छोटी होली भी बोलते हैं, होलिका दहन फाल्गुन महीने की शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि को मनाई जाती है, जो इस साल 20 मार्च 2019 को पड़ रही है, यानी बुधवार के दिन। हम आपको बताते हैं कि होलिका दहन का क्या है शुभ मुहूर्त। देखिए, होलिका दहन की जो शुभ मुहूर्त है, जिसमें आपको होलिका दहन की पूजा करना है, वो शुभ मुहूर्त स्टार्ट होता है रात में आठ बज के अट्ठावन मिनट से लेकर के रात में बारह बज के तेईस मिनट तक, यानी eight fifty eight P M to twelve twenty three A M. इसी बीच में आपको होलिका दहन की जो पूजा है इस शुभ मुहूर्त में करना है। इसके बाद होली या रंगवाली होली, जो चैत्र मास की कृष्ण पक्ष की प्रतिपदा को रंगवाली होली मनाई जाती है, वो इस साल 21 मार्च 2019 यानी गुरुवार के दिन पड़ रहा है। तो इस दो खास दिनों में आपको निश्चित रूप से एक उपाय करके आप अपनी ज़िंदगी को संभाल सकते हैं। तो हम आपको सीधा बताते हैं कि होलिका दहन पर आप कैसे सभी बाधा को दूर कर सकते हैं। देखिए, होली के पर्व में सबसे महत्वपूर्ण पर्व होता है होलिका दहन। होलिका दहन की अग्नि में आप अपनी सभी शारीरिक, मानसिक परेशानी, सफलता में रुकावट, आर्थिक कष्ट एवं सभी बाधाओं का नाश किया जा सकता है। आप अपनी सभी बाधाओं को होली की अग्नि में भस्म करके जीवन को सुगम बना सकते हैं। तो हम आपको बताते हैं कि होलिका दहन पर कैसे करें उपाय, क्या है खास उपाय। तो क्या करना है आपको, होलिका दहन के दिन शुभ मुहूर्त में श्रीफल अपने एवं परिवार के सदस्यों के ऊपर से क्लॉकवाइज डायरेक्शन में सात बार उतारे, उसे घुमा दे क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। इसके बाद अपने इष्ट देव का ध्यान करते हुए अपनी समस्या बताकर श्रीफल को होलिका दहन में डाल दें। इसके बाद होलिका दहन की सात परिक्रमा करके परेशानी दूर करने की प्रार्थना करें एवं अपने और परिवार के लिए सुख, शांति, समृद्धि, स्वास्थ्य, यश, दीर्घायु, धन लाभ की कामना करें तथा घर के सभी बड़े बुजुर्गों से आशीर्वाद लें। तो मैंने आपको बताया कि होलिका दहन पर आपको कैसे उपाय करना है। अब हम आपको बताते हैं कि अगर आप ये उपाय करते हैं तो क्या है इसकी सावधानी और क्या होगा इसका प्रभाव।
देखिए, अगर आप कोई भी उपाय करते हैं तो उपाय करते समय शुद्धता और पवित्रता का विशेष ध्यान रखें तथा बिना किसी को बताए ये उपाय करें। अगर आप कोई अन्य उपाय भी करते हैं तो निश्चित रूप से अपने उपाय को गोपनीय रखें। उपाय को किसी को ना बताना चाहिए, आप किसी को ना बताएं, अदरवाइज आपका ये उपाय काम नहीं करेगा। अगर आप ये उपाय होलिका दहन के शुभ मुहूर्त में कर लेते हैं तो निश्चित रूप से आपके ज़िंदगी की सारी समस्या होली की अग्नि में स्वाहा हो जाएगा और आपका जीवन सरल, सुगम और समृद्धशाली हो जाएगा। तो मैंने आज आपको बताया कि होलिका दहन का क्या है शुभ मुहूर्त, होली 2019 में कब है, होली के इस खास मौके पर होलिका दहन के दिन शुभ मुहूर्त में आपको क्या एक उपाय करना है ताकि आप अपने ज़िंदगी को सरल, सुगम और समृद्धशाली बना सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो कृपया इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें ताकि उनके ज़िंदगी में अगर कोई समस्या है तो होलिका दहन के दिन शुभ मुहूर्त में वो भी इस उपाय को करके अपनी ज़िंदगी को सरल, सुगम और समृद्धशाली बना सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।